2004 से लेकर कि 2014 के बीच जिस देश के अंदर कोई ऐसा छेतर नहीं था जिसको कॉंग्रेस ने गोटालों से आच्छादित न किया हो गस्ता वेस्ट लेंड गोटाले की जो कड़ियां खोल गई हैं वास्तों में यह जो जाच की प्रक्रिया है कि भारती जन्ता पार्टी की सरकार ने नहीं बलकि कॉंग्रेस की सरकार के समय से यह के एंटर्णी के नित्रुत्व में जो उस समय कमेटी वनी थी उसी ने इसको आगे वढ़ाया था इठली के कोट ने जग अगस्ता वेस्टलेंट की इस चापर के घोटाले में इस चापर की सौदयबाजी में रिष्वत खोरी की बात सामने आनी पर उसने जो कारवाई उस समय इठली में प्रारम होई थी तो इटालियन कोट में के फैसले में सुनिस बात का उलेख है कि भारत की एक बहुत बड़े राजनितिक हैसियत की परिवार और उसमें कॉंग्रेस के नेताओं की रिस्वत खोरी सिर्मती गान्ही के बारे में जिस प्रकार की ठिपणियां वहाँ पर हुई है उसी में क्रिशन मिसेन की गरत्तारी भी जेम्स क्रिशन मिसेन की गरत्तारी भी उसी कड़ी का हिस्सा है और एदी ने जब चार दिसंबर को उन्हें अपनी रासत में लिया उसके बाद की जो कारवाई आगे वड़े है पठ्याला हाउस कोट ने इसी आधार पर क्योंकि कॉंग्रेस सबसेदिक घवराई थी जब जेम्स क्रिश्चन मिसेन की गिरतारी नहीं क्योंकि 3700 क्रोड रुपे के अगस्ता वेस्ट लेन हेलिकाप्टर के घोटाले में यह माना जा रहा है कि लगवग 307 क्रोड रुपे के विश्वत खोरी हुई है और जिसमें 1500 क्रोड रुपे क्यास पास कॉंग्रेस के नेकाओं को कॉंग्रेस पार्टी को यह पैसा प्राप्त हुआ है और इसलिए जब जेम्स क्विश्चन मिसेन की ग्रतारी होती है तो वहाँ सबसे ज़्यादा कॉंग्रेस घवराई है कॉंग्रेस के आखिर कॉंसे रिष्टे हैं विसे से के कॉंग्रेस ने उसके लिए तबकाल अपना विवक्ता भेजा यह चोर की डाड़ी में तिनका है यह काहवा कॉंग्रेस के स्कृते से सबस्त हो गई